इंडियन फ़ूड और इंडियन कल्चर तो बाकी कंट्रीज़ में फ़ेमस है ही है, लेकिन साथ ही इंडियन मूवीज़ भी फॉरेन countries में काफ़ी popular है और ख़ास करके बाकी की Asian countries में, जैसे कि three idiots, PK, Dangal, Pathaan, secret superstar, Baahubali two और बजरंगी भाईजान ने चाइना और साउथ कोरिया के साथ साथ बाकी की Asian countries में भी अच्छा खासा बिज़नेस किया है। और इन countries में भी शाहरुख खान की फ़ैन फॉलोइंग काफ़ी ज़्यादा है। तो उनकी अपकमिंग फ़िल्म यानी dunki का पूरे एशिया में हिट होना तो बनता है। वैसे शाहरुख की हाल ही में आई फ़िल्म पठान चाइना में रिलीज़ नहीं हुई थी, लेकिन dunki के डायरेक्टर यानी Rajkumar Hirani की मूवीज़ सभी Asian countries में रिलीज़ होती ही हैं, इंक्लूडिंग चाइना। तो इस पर से कहा जा सकता है कि dunki का कलेक्शन काफ़ी बड़ा होगा, क्योंकि आज तक का रिकॉर्ड है जो मूवी चाइना में अच्छी चलती है ना, वो काफ़ी अच्छा इंटरनेशनल कलेक्शन करती है। dunki को डायरेक्ट कर रहे हैं Rajkumar Hirani और उन्होंने इस फ़िल्म की कहानी को भी लिखा है। साथ ही ये उनका और शाहरुख खान का एक साथ पहला प्रोजेक्ट है और उनके इस एक्टर डायरेक्टर डुओ को परफॉर्मेंस देखने के लिए हम सभी काफ़ी एक्साइटेड है, क्योंकि Rajkumar Hirani की डायरेक्टोरियल स्टाइल सबसे अलग है। तो वहीं SRK एक वर्सेटाइल एक्टर है जो अपने हर किरदार को इस तरह निभाते हैं कि मानो वो किरदार उन्हीं के लिए लिखा गया हो। Rajkumar Hirani यानी फ़िल्म के डायरेक्टर यूनिक और कंसेप्चुअल मूवीज बनाने के लिए जाने जाते हैं। फिर वो थ्री इडियट्स हो, मुन्ना भाई एमबीबीएस हो, पीके हो या फिर संजू हो, उनकी फ़िल्म की स्टोरीज हमेशा ही ऑडियंस के दिलो दिमाग में एक काफ़ी अच्छा इंप्रेशन क्रिएट करती है और ऐसा ही होने वाला है आने वाली फ़िल्म dunki के साथ, जिसमें वो इमिग्रेंट्स की स्टोरी बताने वाले हैं कि कैसे उन्हें परेशानियां का सामना करना पड़ता है और कैसे उनके सपने उनकी आंखों के सामने टूटते हैं और क्या वो अपने मुल्क वापस आ पाते हैं या नहीं। इन शॉर्ट, dunki एक टोटली इमोशनल मूवी होगी जिसमें हर तरह का इमोशन पोर्ट्रेट किया जाएगा। रिकॉर्ड्स तो बनते ही हैं टूटने के लिए और जब एक डायरेक्टर की फिल्म उन्हीं की दूसरी सुपरहिट फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ेगी तब उन्हें काफ़ी खुशी होगी। Rajkumar Hirani की आज तक की सबसे हिट मूवी रही है थ्री इडियट्स, जिसमें उन्होंने मिस्टर परफेक्शनिस्ट के साथ काम किया था और अब आ रही है उनकी dunki जिसमें वो किंग खान के साथ काम कर रहे हैं। तो कंपटीशन तो है तगड़ा। फ़िल्म थ्री इडियट्स की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 393 करोड़ थी और वो उस साल की highest grossing Indian film ever थी और इस फ़िल्म ने चाइना और जापान में काफ़ी अच्छी कमाई की थी। ऐसा कहा जा सकता है कि dunki इस रिकॉर्ड को आसानी से तोड़ सकती है, क्योंकि पहली बात तो ये SRK और Rajkumar Hirani का ये पहला प्रोजेक्ट है, वो भी एक साथ, और दूसरा किंग खान की हर फिल्म सुपरहिट होती है और उनके फैंस इंडिया के साथ साथ बाकी देशों में भी काफ़ी ज़्यादा है। और last but not the least, इस फिल्म की स्टोरी जो सबसे अलग है और यूनिक होने वाली है, तो फिल्म का 500 करोड़ क्लब में शामिल होना तो बनता ही है ना। तो आपको क्या लगता है कितना कमाएगी dunki? हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं।